स्टार भारत पर टेलीकास्ट होने वाला टीवी सीरियल radha Krishna की कहानी के आज रात के एपिसोड की शुरुआत होगी श्री कृष्ण के साथ। श्री कृष्ण द्वारका के बाहर उदास बैठे हुए होंगे, जहां पर बलराम दाऊ आएंगे और उनसे कहेंगे कि क्या हुआ कान्हा, तुम इतने उदास क्यों बैठे हो, सब ठीक तो चल रहा है और तुम्हें तो खुश होना चाहिए, राधा और तुम्हारा मिलन भी होने वाला है, बल्कि तुम्हें तो प्रसन्न होकर बांसुरी बजानी चाहिए और तुम यूं मुंह लटकाए बैठे हो। कृष्ण कहेंगे कि नहीं दाऊ, ऐसी बात नहीं है। दाऊ, क्या आपने शनिदेव की बात ठीक से सुनी नहीं थी? बलराम दाऊ बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे, कहेंगे कि कान्हा आखिर ऐसा क्या बोला था शनिदेव ने, बताओ। श्री कृष्ण जैसे ही उन्हें देखेंगे फिर कहेंगे बलराम दाऊ के रहने दो, तुम कुछ ऐसा बताओगे जो मुझे समझ नहीं आएगा और तुम बातें गोल गोल घुमाओगे, फिर मुझे परेशानी होगी, इससे बेहतर है कि तुम ना ही बताओ। ये कहकर वो वहाँ से चले जाते हैं। थोड़ी देर बाद बलराम दाऊ फिर से लौट कर आते हैं और कहते हैं कि क्या बोला था शनिदेव ने कान्हा, तुम बता सकते हो? तो कृष्ण कहेंगे कि हाँ, radha Krishna का मिलन तभी होगा जब हमारे कर्म संपूर्ण होंगे और अभी ना राधा के कर्म पूर्ण हुए हैं और ना ही मेरे। अभी हम दोनों का मिलन और हम दोनों के कर्म शेष हैं, इसीलिए हमारा मिलन अभी नहीं हो सकता। दाऊ बहुत ज़्यादा परेशानी में आ जाएंगे, कहेंगे कि मुझे पता था तुम ऐसा ही कुछ बोलोगे, इसीलिए मैं कह रहा था कि मैं तुमसे पूछूंगा ही नहीं हुआ क्या है, क्योंकि तुम एक बार फिर से गोलमोल बात करके मुझे और ज़्यादा चिंता में डाल रहे हो। दूसरी तरफ होगा कि राधा होली की तैयारियों की शुरुआत कर चुकी होंगी और हर कोई यही कहता नजर आएगा कि चलिए होली शुरू करते हैं, होली शुरू करते हैं। लेकिन द्वारका वासियों से कृष्ण के आने की बात कहते हुए राधा कहेंगी कि लेकिन कृष्ण को तो आने दो पहले, हम होली उसके आने पर ही आरंभ करेंगे। सब लोग मान जाते हैं। उधर दिखाया जाएगा कि शाम ढूंढ रहा होता है कुछ, लेकिन तभी भूत प्रेतों से डरता डरता वो इधर उधर भागने लगता है और यहाँ पर जामवंती और लक्ष्मणा उसके पीछे पीछे दौड़ती हैं और उसे समझाने की कोशिश करती हैं कि देखो आर्य, मैं आपकी पत्नी हूँ और ये आपकी माता जामवंती हैं, आप हमसे क्यों डर रहे हैं? यहाँ पर शाम कहेगा कि मुझसे दूर रहो, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे तो तुम दोनों से बहुत भय लग रहा है। यहाँ पर जामवंती चिल्ला चिल्ला करके कहेंगे कि पुत्र, मुझसे तुम्हारी ये पीड़ा नहीं देखी जा रही, तुम एक काम करो, तुम महामृत्युंजय का जाप करो, तभी शनिदेव तुम ऊपर से अपनी वक्र दृष्टि हटाएंगे। शाम की कानों में ये स्वर पड़ते हैं और वो ऐसा करने के लिए राजी हो जाता है। शाम जमीन पर बैठकर महादेव का महामृत्युंजय जाप करना शुरू कर देता है। तभी दिखाया जाएगा कि दाऊ द्वारका में कृष्ण के साथ प्रवेश करेंगे और वहां पर उन्हें होली की सूचना मिलती है। दाऊ ये सब देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं और कहते हैं कि नहीं नहीं, अभी होली कहाँ से आ गई, अभी तो समय है, होली में काफ़ी ज़्यादा समय शेष है। तभी राधा आती हैं वहाँ पर ढोल नगाड़ों के साथ और कहती हैं कि आप भूल गए दाऊ, बरसाना वृंदावन में तो हम इसी समय इसी प्रकार होली आरंभ किया करते थे। दाऊ कहेंगे कि लेकिन अभी तो राधा होली में बहुत टाइम है और मेरे तो कार्य भी बहुत शेष हैं, अभी कहाँ से होली। कृष्ण कहेंगे कि दाऊ आप होली नहीं खेलेंगे ना, क्योंकि आप तो होली पर कई बार हार चुके हैं और इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा भय लग रहा है। आपको नहीं पता कि होली कितने प्रकार की होती है, लठमार होली, फूलों की होली, रंगों की होली वगैरह वगैरह। श्री कृष्ण यहाँ पर दाऊ को समझाते हुए सारी होलियों के नाम लेते हैं जो बरसाना वृंदावन में उन सब ने पहले खेली होती है और यहाँ फ्लैशबैक में आपको पिछली होली के कुछ सीन्स दिखाए जाएंगे। तभी कृष्ण से कहेंगे बलराम दाऊ कि कान्हा मैं सब समझ रहा हूँ, लेकिन फिर भी होली में अभी समय शेष है। कृष्ण कहेंगे कि हाँ हाँ, पिछली बार दाऊ को रंग बहुत ज़्यादा खतरनाक लगा था, इसीलिए शायद वो डर रही हैं और इसीलिए वो इस बार नहीं खेलेंगे, क्योंकि कीचड़ के होली से तो दाऊ को बहुत ज़्यादा भय लगता है। तभी निषाद उन्मुख कहते हैं कि वाह, होली हमें भी खेलनी है होली, वो भी राधा और कृष्ण के साथ, और पिताजी हम आपके साथ भी खेलेंगे। तभी राधा कहती हैं कि कृष्ण तुम उनको क्यों छेड़ रहे हो, दाऊ आप होली खेलेंगे ना? तो दाऊ कहते हैं कि हाँ हाँ क्यों नहीं, जैसे मुझे तो पता ही नहीं है कि रंग कौन किसके कब लगाता है, लेकिन चाहे जो हो मेरे पास बहुत सारा काम शेष है, इसलिए मैं नहीं खेलूंगा। निषाद तुम लोग जब तुम्हारे पिताश्री नहीं खेलेंगे तो तुम कैसे खेलोगे, पिता को काम है मतलब पुत्रों को भी काम है। यहाँ पर निषाद उन्मुख कहते हैं कि हाँ हाँ हम भी नहीं खेलेंगे, वैसे भी हमें होली तो पसंद ही नहीं है वगैरह वगैरह। यहाँ पर राधा कहेंगी तो हम फूलों से रंग बनाएंगे। निषाद उन्मुख ये सुनकर बहुत एक्साइटेड हो जाएंगे और कहेंगे कि क्या फूलों से रंग आप कैसे बनाएंगी? तो राधा कहेंगे कि हाँ, हम पहले फूलों को और पत्तों को तोड़ कर लाएंगे, फिर उससे रंग बनाएंगे और फिर हम जमकर उससे होली भी खेलेंगे। लेकिन निषाद उन्मुख को आंख दिखाते हैं बलराम दाऊ, वो कहते हैं कि नहीं नहीं, आप अकेले होली खेलिए, हमें आपके साथ होली खेलने में कोई दिलचस्पी नहीं है। फिर राधा बहुत उदास हो जाएंगे और कहेंगे कि क्या मैं अकेले होली खेलूंगी? दाऊ कहेंगे कि कृष्ण की तरफ इशारा करते हुए, अकेली कहाँ अकेली, ये है ना, इसका तो जन्म ही होली खेलने के लिए हुआ है। कृष्ण कहेंगे कि नहीं, हर बार राधा मुझे रंग लगा देती है और मैं इसे लगा ही नहीं पाता, इसलिए इस बार मैं भी होली नहीं खेलूंगा। Radha Krishna का झूठ पर बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित होती हैं और कहती हैं कि हाँ कान्हा, कितना झूठ बोलते हो तुम। अच्छा तुम मेरे साथ होली नहीं खेल पाते, तुम मुझे रंग नहीं लगा पाते, तुम ऐसे क्यों झूठ बोल रहे हो? और ऐसे तो कोई भी होली नहीं खेल रहा है, तो क्या मैं अकेले होली खेलूंगी? कृष्ण के पुत्र जो होते हैं उनकी पत्नी आती है, वो कहती हैं कि श्री राधे आप इतनी चिंतित मत होइए, हम सब हैं ना, हम भी आपके साथ होली मिलकर खेलेंगे। तभी वहाँ पर Radha Krishna अकेले में मिलते हैं, जहाँ पर राधा कहती हैं कि इस बार तुम्हें क्या हो गया है कृष्ण? तो कृष्ण कहते हैं राधा से, और इस बार तुम्हें कुछ ज़्यादा ही उत्सुकता नहीं हो रही है होली खेलने की? राधा कहती हैं कि तुम तो वृंदावन बरसाना को बिल्कुल भूल ही चुके हो, इसीलिए मेरे साथ इस समय तुम ऐसे बात करके मेरा समय व्यर्थ मत करो, मुझे रंग बनाना है। वहाँ दिखाया जाएगा कि सब सहेलियाँ मिलकर रंग कुंड तैयार करती हैं। अब रंग कुंड तैयार करने के बाद रंग कितना पक्का बना है इसे चेक करना होता है, जिसके लिए वो एक बकरे की तलाश करती हैं। यहाँ पर शाम दूर से आता है और सब सखियाँ खुश हो जाती हैं, लेकिन राधा उन्हें अलर्ट करती हैं और कहती हैं कि नहीं नहीं, हम शाम के साथ ये नहीं कर सकते, उसे बहुत ज़्यादा क्रोध आता है, हम शाम के साथ इस तरीके का व्यवहार नहीं कर सकते। वहाँ पर जो राधा जी की सहेली होती है रुक्मावती, वो कहती हैं कि अरे राधा कुछ नहीं होगा, शाम तो हमारे पुत्र जैसा है, हमें पता है वो कुछ नहीं कहेगा। और वो छल से शाम को उस रंग कुंड में गिरा देती हैं और शाम के ऊपर पूरा रंग चढ़ जाता है और शाम को बहुत ज़्यादा क्रोध आता है। तभी वो इधर उधर देखता है तो सखियों के रूप में उसे सब भूत प्रेत नजर आते हैं जो उस पर रंग डालते जाते हैं और वो उनसे बहुत ज़्यादा डर जाता है और चुपचाप रंग पड़वाता रहता है। जैसे ही शाम को थोड़ी सी सुध आती है वो गुस्से में लाल होता है और राधा से कहता है कि ये क्या किया तुमने अपनी सहेलियों के साथ मिलकर। राधा, इस बार रंग की होली नहीं बल्कि राख की होली होगी। यहाँ पर राधा की चिंता खुशी कम हो जाती है और राधा की खुशी गम में बदल जाती है। और यही हो जाएगा आज रात के एपिसोड का एंड, जिसके बाद कल रात के एपिसोड में क्या कुछ दिखाया जाएगा ये हम आपको दिखाएंगे अपनी अगली रिपोर्ट में। लेकिन आपको अगर ये अपडेट अच्छी लगी तो हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर करके हमारे चैनल Serial siyapaa को सब्सक्राइब करना ना भूलें।